LESSON 16, पाठ सोलह। WORLD PEACE. वर्ल्ड मतलब विश्व, संसार, पीस मतलब शांति, विश्व शांति। Students are fighting in the classroom. विद्यार्थी कक्षा में झगड़ा कर रहे हैं। The teacher enters the classroom. अध्यापक कक्षा में प्रवेश करते हैं। टीचर अध्यापक। Students why are you fighting? छात्रों आप क्यों झगड़ा कर रहे हैं? Aman, madam Shanti snatched my notebook. Madam Shanti ने मेरी किताब, नोटबुक, कॉपी छीन ली। Shanti, no madam, Aman is telling a lie. नहीं मैम, मैडम नहीं, अमन झूठ बोल रहा है। टीचर, स्टॉप फाइटिंग, झगड़ा बंद करो, लड़ाई बंद करो। You should not waste your energy in fighting. तुम्हें अपनी शक्ति लड़ने में बर्बाद नहीं करनी चाहिए। ताकत या शक्ति। Use it in a right way. इसको सही तरीके से इस्तेमाल करो या अपनी शक्ति का, अपनी ताकत का सही तरीके से उपयोग करो। If you are not able to keep peace in your classroom, how can you keep peace in the world? अगर तुम अपनी कक्षा में शांति नहीं, शांति नहीं बनाए रख सकते तो तुम संसार में कैसे शांति बना पाओगे? Aman, madam what does peace in the world mean? Madam विश्व शांति से क्या मतलब है? Teacher, before knowing what does peace in the world mean, do you know do you know the meaning of world? विश्व शांति का मतलब जानने से पहले क्या तुम ये जानते हो कि वर्ल्ड, विश्व, संसार शब्द का क्या अर्थ है? अमन, यस मैडम, हाँ मैडम। वर्ल्ड मीन्स दुनिया और संसार। वर्ल्ड सबका शब्द का अर्थ है दुनिया या संसार। Teacher, good, now tell me what is peace. अच्छा, बहुत अच्छा, अब मुझे ये बताओ कि शांति का क्या मतलब है, पीस का क्या मतलब है? शांति। मैडम पीस मीन्स शांति। मैडम पीस का मतलब है शांति। Teacher, good, if you want to make peace begin it from your home. बहुत अच्छे, अगर तुम शांति बनाए रखना चाहते हो तो सबसे पहले इसकी शुरुआत अपने घर से करो। Don't fight at home. घर पर लड़ाई झगड़ा मत करो। Don't quarrel with your friends. अपने मित्रों से झगड़ा मत करो। नेबर्स और एनीवन अराउंड यू. अपने मित्र, अपने पड़ोसियों और जो कोई भी तुम्हारे आसपास है उनसे किसी से झगड़ा मत करो। Aman and Shanti, yes madam, हाँ मैम।
Teacher, then stop quarrelling and try to keep peace in your surrounding. तो झगड़ा करना बंद करो और अपने आस पड़ोस में शांति बनाए रखो। Aman and Shanti, okay madam, we will try to keep peace in the society. हाँ मैडम, हम अपनी सोसाइटी में, अपने आसपास में, समाज में शांति बनाए रखने की कोशिश करेंगे। Teacher, you got both the words, world and peace. आपको संसार और शांति दो शब्द प्राप्त हुए। कौन से दो शब्द? You got both the two words, दोनों शब्द मिले या पता लग गया उनका मतलब कौन सा, संसार और शांति। Now I combine these words and define it to you. अब मैं इन दोनों शब्दों को आपस में मिलाकर तुमको इसका मतलब समझाती हूँ। WORLD PEACE means happiness, freedom and peace among people. विश्व शांति का मतलब है खुशहाली, फ्रीडम स्वतंत्रता एंड पीस अमोंग पीपल और लोगों के बीच में शांति। WORLD PEACE means to bring the world in harmony. विश्व शांति का मतलब है संसार में हारमोनी मतलब सामंजस्य लाना, एक दूसरे से तालमेल बिठा के खुश रहना। Aman, madam what is harmony? Madam harmony क्या है? हारमोनी का मतलब क्या है? सामंजस्य बिठाने का मतलब क्या है? Teacher, the word harmony means cooperation, balance and coordination. Harmony शब्द का अर्थ है कोऑपरेशन मतलब सहयोग, बैलेंस संतुलन और कोऑर्डिनेशन मतलब समन्वय। There are many factors which disturb this harmony. बहुत सारे कारण हैं जिससे ये आपस का सामंजस्य हारमोनी जो है बिगड़ जाती है। Aman, madam please tell us about these factors. Ma'am ma'am कृपया हम हमें इस इन फैक्टर्स, इन कारणों के बारे में बताइए। Teacher, teacher, okay let me tell you about those factors. अच्छा मुझे उन कारणों के बारे में बताने दीजिए। WORLD PEACE is disturbed by two main factor. विश्व शांति दो दो बड़े कारणों से डिस्टर्ब हो जाती है, जो विश्व शांति को खराब करने वाले जो महान कारण हैं वो बताती हूँ। The first one is war. जो पहला है वो है युद्ध एंड टेररिज्म और आतंकवाद। पहला कारण है युद्ध और आतंकवाद। War and terrorism are act of violence which affect our generation emotionally and psychologically. युद्ध और आतंकवाद, वॉयलेंस हिंसा, वॉयलेंस हिंसा के ऐसे का, कारण हैं, कार्य हैं जो हमारी जनरेशन को, जो हमारे जनरेशन मतलब हमारी पीढ़ी, जो हमारी पीढ़ी को अफेक्ट प्रभावित करते हैं। इमोशनली मतलब भावनात्मक रूप से और साइकोलॉजिकली मतलब मनोवैज्ञानिक रूप से। युद्ध और आतंकवाद दो ऐसे कार्य हैं जो हमारी पीढ़ी को भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक तरीके से प्रभावित करते हैं। The other reason we disturb WORLD PEACE is fighting on the basis of caste, creed, colour and religion. और जो दूसरा कारण है जिससे WORLD PEACE डिस्टर्ब होती है, ख़राब होती है, उस वो है फाइटिंग, लड़ना on the basis of caste, मतलब हमारी कास्ट क्या है, हमारी कास्ट जाति के लिए लड़ना, क्रीड पंथ, हमारा क्या पंथ है, हमारा क्या रंग है और हमारा क्या धर्म है, इन सब चीज़ों के ऊपर लड़ना। So by eliminating these factors and by respecting humanity we can make this world a better place to live in. So इसलिए इन सब चीज़ों का उन्मूलन करते हुए तथा मानवता का सम्मान करते हुए हम इस संसार को रहने का एक अच्छा स्थान बना सकते हैं। एलिमिनेटिंग मतलब हटाकर, हटाकर इन कारणों का उन्मूलन करते हुए, हटाना या उन्मूलन करना फैक्टर्स इन कारणों का, हम इन कारणों को हटाकर या इन फैक्टर्स को दूर कर कर हम अपनी सोसाइटी की, हम अपनी मानवता का सम्मान कर, कर, करेंगे और इस संसार को रहने का एक अच्छा से जगह बना देंगे। Aman, okay madam, we shall try. Ji madam, हम कोशिश करेंगे। Teacher, now I am going to tell you the way by which you can make peace in the world. अब मैं तुम्हें वो तरीका बताऊंगी जिससे तुम विश्व में शांति ला सकते हो। Have you ever heard the term Vasudhaiva Kutumbakam? क्या तुमने कभी वसुधैव कुटुंबकम वाक्यांश सुना है? Aman and Shanti, no madam, we don't have any idea about it. नहीं मैडम, हमें इस बारे में कोई जानकारी नहीं है या हमने ये सब नहीं सुना है। Teacher, okay, let me explain this to you. Okay, मुझे ये बताने दो, मैं तुमको ये सब बता, ये बताती हूँ। Vasudhaiva Kutumbakam is the Sanskrit phrase which is made of three words. Vasudhaiva Kutumbakam एक संस्कृत का वाक्यांश है जो तीन शब्दों से बना है, वसुधा, ईवा एंड कुटुंबकम। और तीन शब्द कौन से हैं? Vasudha, Eva and Kutumbakam, which means that earth और the world is a family. इसका मतलब है पृथ्वी एक परिवार है, संसार है।
So we should consider consider the whole world as a family to get WORLD PEACE. So इसलिए हमें पूरे संसार को एक घर की तरह, परिवार की तरह मानना चाहिए ताकि संसार में शांति आए। Let's stand hand in hand to have peace in the land. Let's stand hand in hand का मतलब है हाथ मिलाकर खड़े होना या एक दूसरे से मिलजुल कर रहना। To have peace in the land, हमारी धरती पर शांति के लिए, हमारी धरती पर शांति बनाए रखने के लिए हमें एक दूसरे का हाथ पकड़कर मिलजुल कर खड़ा रहना है।